हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो जैसे कि हमें जो Crgb का जो बीसी पोर्टल है पूरा ही अपडेट हो गया है, कुछ है उसमें नया Service भी आ गया है। तो मैं काफी रिसर्च करने के बाद इस वीडियो को बना रहा हूं, क्योंकि हमें जो सीएसपी जो यूजर हैं उनका बहुत सारा कमेंट था कि यह काम कैसे होता है, अब वह काम कैसे होता है, वह जो Service था वह क्या हो गया कि है आया है कि नहीं आया है कि नहीं है, कहाँ पे है, कुछ Service यहाँ पे काम नहीं कर रहा है। तो ये सारी चीज को मैं रिसर्च करने के बाद और बैंक में कुछ है पूछने के बाद ही इस वीडियो को बना रहा हूँ। और पुराना पोर्टल और नया पोर्टल से अभी कंबाइन करके बताऊंगा पहले अब कौन सा Service था और अभी कौन सा Service है। पहले जो Service था वही Service अभी यहाँ पे कुछ Service हटा भी दिया गया है। तो वे चीज भी हम लोग को बहुत सारे पुराने जो है यूजर हैं यानी कि सीएसपी यूजर हैं, वो हम लोगों ने खोज रहे हैं कि वे Service है कि नहीं इसमें। तो पूरा हमने रिसर्च करने के बाद इस वीडियो को बना रहा हूँ। वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा तो ही आपको कंप्लीट जानकारी समझ में आएगा। और इस वीडियो खास के तो Crgb जो पोर्टल चलाते हैं उन्हीं के लिए है और अदर लोगों के लिए नहीं है। यदि देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं भाई कि उनको हमें कौन कौन सा काम मिलता है, उनके क्या क्या काम अभी कर सकते हैं। पहले तो बहुत ही सारे काम कर सकते हैं, कर सकते थे, लेकिन अभी क्या काम कर सकते हैं वे अपना आईडी में। तो यह पोर्टल काफी अपडेट हो गया है और इसमें कुछ नया भी Service यानी अपडेट हो गया है, कुछ नया भी Service आ गए हैं और उनको कैसे करना है, किस प्रकार से यूज करना है, वे सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलेगी, इसलिए वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। चलिए है ना हम लोग अपने कंप्यूटर स्क्रीन में जाते हैं और पुराना पोर्टल को समझते हैं कि उसमें कौन कौन सा Service हमें दिया जा रहा था और उसके बाद जानेंगे अभी वाला जो Service है, नया अपडेट जो आया है उसका क्यूआरएल भी चेंज हो चुका है। और यहाँ पे सबसे मेन मुद्दा तो है बहुत सारे सीएसपी यूजर हैं अपना आईडी को चालू नहीं कर पा रहे हैं। तो क्या रीजन है, जैसे कि पहले जो मॉर्फो से ही चलता है, आप सभी को पता है, लाल वाला जो मशीन रहता है, देख सकते हैं इस प्रकार का डिवाइस से ही चलता है। उसमें कम्युनिकेशन मोड जो पहले था जीरो था, अब हो चुका है वन हो चुका है। इस वजह से आपका आईडी चालू नहीं हो रहा है। यदि चालू नहीं हो रहा है तो उसको अनइंस्टॉल करिए, फिर इंस्टॉल करिए। किस चौवन वर्जन है आपका मार्को का, उसको अनइंस्टॉल करेंगे उसके बाद ही हो जाएगा। तो चलिए हम लोग अपने कंप्यूटर स्क्रीन में जाते हैं और पूरा डिटेल पूर्व बात करते हैं कि कौन कौन सा Service अभी नया आया है और पुराने वाले से कंबाइन करके आपको बताएंगे।
तो हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका सीएसपी भाई अनुज। जो पहले वाला पोर्टल था इस प्रकार से देख सकते हैं खुला हुआ है और पहले जो यहाँ पे Service दिया गया था ट्रांजैक्शन का, इसमें हम लोग आधार कार्ड से हम लोग अपना भी ट्रांजैक्शन कर सकते थे, अपना बैलेंस भी चेक कर सकता था। जो सीएसपी भाई हैं वो खुद भी अपना कर सकता था, लेकिन अभी वाला पोर्टल में नहीं कर सकते हैं, ठीक है। और जैसे कि किसी का हमें बैंक में हमें पैसा ट्रांसफ़र करना है तो हम अपने पैसा को भी फंड ट्रांसफ़र कर सकते थे, लेकिन अब हमें हम लोग अपना पैसा को फंड ट्रांजेक्शन नहीं कर सकते हैं। सीएसपी भाई अपना पैसा को नहीं दे सकता है, किसी दूसरे का दे सकता है। और यहाँ पे ग्रामीण बैंक का तो पूरा ट्रांजेक्शन था, आप पैसा निकाल सकते हैं, पैसा हमें जमा कर सकते हैं, डिपॉजिट कर सकते हैं, देख सकते हैं। और वहाँ पे मिनी स्टेटमेंट इस प्रकार का भी था, इस प्रकार का भी ऑप्शन था। और हमें आप हमें सी I F number से पैसा भी जमा कर सकते थे। जिन लोगों का हने CRGB जो BC के द्वारा हने खाता खुला है उन सभी का हने आप पैसा यहाँ जमा कर सकते थे CIF code के द्वारा। और जिनका जिनका खाता CSP लोग खोले हैं, CRGB BC हने खोले हैं, उनका हने आप यहाँ रेफरेंस नंबर से किसी का भी पासबुक हने डाउनलोड कर सकते थे और निकाल भी सकते थे। लेकिन अब हने आप खाता खोलते हैं या कोई भी खाता खोला है उनका आप यहाँ पे पासबुक नहीं निकाल सकते हैं, आपको रेफरेंस नंबर दे के बैंक में ही भेजना पड़ेगा। और बैंक में भी एक नया अभी मोबाइल दिया गया है, बड़ा वाला मोबाइल, उस मोबाइल के द्वारा मैनेजर हने वहाँ रेफरेंस नंबर डाल के वहाँ से पासबुक निकालते हैं। अब अपना कंप्यूटर से भी वहाँ पासबुक नहीं निकाल सकते। मैं वहाँ पे जाके हमें पता किया तो हम लोग को एक नया फ़ोन मिला है, यहीं से हम लोग निकाल सकते हैं। अब आप लोग हमें किसी का भी पासबुक नहीं निकाल सकते हैं, जिनका खाता खोला है उनका भी यहाँ पे नहीं निकाल सकते हैं। तो यह सारा प्रोसेस है। और उसके बाद यहाँ पे आता है, आप मैं पहले हने पैसा हने किसी का भी चेक कर सकता था, ग्रामीण बैंक में जितना भी खाता नंबर लाएंगे और उनका पैसा चेक कर सकता था। कभी कभी नहीं हो रहा था लेकिन उनका खाता नंबर लिख ले रहा था, बाद में भी उनका चेक करके मैं बता सकता था। और कभी तो डायरेक्ट उनका खाता नंबर डालूँ और उसके बाद बैलेंस भी चेक कर सकता था। लेकिन अब वो भी सिस्टम को हटा दिया गया है, कस्टमर आएगा, थंब लगाएगा, तभी उनका पैसा हम लोग चेक कर सकते हैं अभी वाला में। तो इस प्रकार का प्रोसेस था। और पहले जो है आधार कार्ड में नाम गलती भी रहेगा तो आप जो भी हमें लिख देंगे वे हमें वे अपडेट कर ले रहा था। लेकिन अब खाता खोलेंगे तो सिंपली उनका हमें जो आधार कार्ड में जो नाम है वही नाम पूरा डिटेल भर के आता है। थंब लगाएंगे तो उसका फोटो आ जाएगा, पूरा डिटेल उसका ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो नया जो पोर्टल आया है उसमें बस ये यही नया फीचर है, बढ़िया लगा हम लोग को भी। सभी सी CRGB में खाता खोलते हैं सभी को बढ़िया लगा। खाता खोलने का ऑप्शन जब आधार कार्ड के पूरा डिटेल डॉक्यूमेंट आ जाता है, वहाँ फोटो अपलोड पूरा डिटेल ऑटोमेटिक भरा जाता है। यही प्रोसेस सबसे बढ़िया लगा। उसके बाद जब सारा जो Service है वो पूरा हमें बेकार लगा, ठीक है। तो जैसे इस प्रकार का देख सकते हैं नया हमें पोर्टल हमें ओपन करने के लिए ऑप्शन दिया गया है। तो अभी के मुकाबले में पुराना वाला जो पोर्टल था वो बहुत ही बढ़िया है, वो Service हमें उपलब्ध करा था। नया वाला में इस प्रकार का Service नहीं है। तो नया वाला में आप जान लेते हैं किस प्रकार का सर्विसेज दिया गया है। तो नया वाला में सबसे पहले तो हम लोग बात करते हैं यहाँ पे ट्रांजेक्शन के मामला में। तो हम लोग अपना तो है CRGB जो पोर्टल BC पॉइंट है, BC लोग अपना खुद का तो वहाँ पे ट्रांजेक्शन कोई है आधार कार्ड के द्वारा हमें चेक नहीं कर सकते हैं। किसी अदर अदर कस्टमर जो आएगा उनका हमें वहाँ पे हम लोग पैसा चेक कर सकते हैं। और ग्रामीण बैंक का वो भी थंब लगाना पड़ेगा, उसके माध्यम से ही कर सकते हैं, बिना थंब का हम लोग पैसा चेक नहीं कर सकते हैं। और वहाँ पे किसी का हमें पैसा हमें निकालना भी है तो जैसे निकाल रहे हैं उसके बाद हम लोग का हमें न्यू ब्राउज़र में थंब लगाने का एक हमें ऑप्शन आ जाता है। और भी कुछ कुछ नया भी सेटिंग है यहाँ पे, लेकिन बहुत सारा पोर्टल यहाँ पे हटा दिया गया। एक ही पिक्चर में बता दूँ, यहाँ पे सबसे बढ़िया लगा हम लोग को, सभी को बढ़िया लगा, खाता खोलने का ऑप्शन ही बढ़िया लगा, बाद बाकी सब हम लोग को बढ़िया नहीं लगा। पैसा ट्रांसफ़र करना है, फंड ट्रांसफ़र करना है, ये सब भी हम लोग को अच्छा नहीं लगा, क्योंकि हम लोग खुद अपने खाते से भी कभी कभी यानी पैसा ट्रांसफ़र कर रहे थे। यदि कस्टमर का थंब हमें काम नहीं कर रहा तो हम लोग अपना थंब लगा के उनका पैसा डिपॉजिट कर रहे थे। लेकिन अब कस्टमर का जब हमें
थंब नहीं लगाएंगे, उनका काम नहीं करेगा, तो पैसा कैसे है जमा होगा। हम लोग का तो पैसा हम लोग फंड ट्रांसफ़र कर ही नहीं सकते, ये ऑप्शन दे ही दिया गया है वहाँ पे। ये बात हो गया। दूसरी बात, आपको है पासबुक प्रिंट पहले कर सकते थे, लेकिन अब पासबुक भी प्रिंट नहीं कर सकते हैं नया वाला पोर्टल में। किसी भी व्यक्ति जिसका हम लोग खाता खोले उनका खाता नंबर भी नहीं जान सकते हैं। उनका खाता नंबर जानने के लिए हम लोग को बैंक ब्रांच जाना पड़ेगा, उसके बाद वहाँ से खाता नंबर लिख के हम लोग अपना रजिस्टर में लिखेंगे। इस प्रकार का सर्विसेज दे दिया गया है। पहले तो हम किसी का भी खाता नंबर डालते थे, पैसा भी चेक कर सकते थे, लेकिन अब इसमें पैसा भी चेक नहीं कर सकते। जब कस्टमर आएगा थंब लगाएगा तो ही हम लोग अब पैसा चेक कर सकते हैं। तो भाई यहाँ पे मैं बता दूँ, सभी मेरे को Service जो भी है यहाँ पे है, कुछ भी मेरे को बढ़िया नहीं लगा। बस एक ही Service लगा, खाता खोलने का प्रोसेस। पहले वाला भी Service खाता खोलने का बढ़िया था, कोई भी दिक्कत उसमें भी नहीं था। बस यही बात था कि कभी-कभी यानी सर्वर नहीं था तो उसके वजह से हम लोग पूरा यानी बैक हो जा रहा था और जब काम नहीं कर रहा था। यदि कस्टमर का थंब वहाँ भी, भी बढ़िया लग जा रहा था, रेफरेंस आईडी हम लोग का बन गया तो रेफरेंस आईडी के द्वारा बाद में भी हम लोग उसको रेफरेंस कर सकते थे, बैकअप को ले सकते थे। ये Service भी वहाँ पे उपलब्ध था। अभी वाला में इस प्रकार का नहीं है, खाता खोलने में तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इधर का पूरा Service हम लोग को बढ़िया नहीं लगा जो CRGB portal चलाते हैं उनको। तो यह कैसा अभी के Service को आपको चलाने के लिए कैसा लग रहा है, आप कमेंट करके इस वीडियो में ज़रूर बताइएगा। तो इस प्रकार के यह वीडियो था, बहुत ही बढ़िया नहीं लगा हम लोग को जो Service अभी मिला है, बस खाता खोलने का ही Service बढ़िया लगा। तो फ्रेंड हम यही बताना चाहते थे इस वीडियो में। चलिए नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। कितने लोग सीएसपी चला रहे हैं कमेंट में रिप्लाई ज़रूर दें। Thank you friends.